अर्ष नियूस की सारी खबरें आप तक मैदानगडी थानी के टीम ने दो चोरो को क्या गिरफतार दो चाकू तीन मुवाइल फॉन एक मोट साइकल ब्रामत की साउध दिली जिला की डी सीपी संदन चोधरी ने मीडिया को बताये की पीपी भाटी माइन्स पीएस मैदानगडी के फुलिस टीम ने दो चोरो को गिरफतार किया है जो एफाइर संखे नमर 599 बड़तेई धारा 25 आमसाट के तहत दो हताज चोरो को गिरफतार किया है इनके पैसान मनोस और्फ मनो ये PS मैदनगड़ी पीपी भाटी मैंस का BC है इसको गिरबतार करके सहर ने काम किया है और आम्स एक्ट PS मैदनगड़ी में मौनिस खान और्फ मनिस इसको गिरबतार करके है ये BC है फतेपुर बेरिगा जिसकी एफायर सेंके नमबर 520-25 आम्स एक्ट के तहद दो मामले इन दोनों पे अलग अलग थे और साथ मामले सुलिया हैं इनके कबजे से जो बरामत के हैं द आधार कार्ट भी इनके पास से बरामत क्या है आगे DCP ने बताए कि साओ दिल्ली के महरोली और छतरपूर छेत्र में चोरी की घटनाओं पर अंकुष लगाने के लिए छेत्र में रोकताम और पता लगाने के लिए समिदन सील्ट छेत्रों में जाल लगाए गी थे जिसके बाद प्लिस टीम ने स्थाने मुक्विरों को समिदन सील्ट बनाकर और मानव खुफे जानकर इखटी की और इमांदर प्रयासुर के उन्हें जेल जमानत से छुटे और पैरोल से छुटे अपरादियों पर निगरानी रखने और उन लोगों का घेंजाज करने का भी निर् पाज़ेश विद्या गया था एक टीम जिसमें इस्पेकर मनित चोधरी, परवारी पाटी माइन के नित्रत में asa संदीथ, मचित, स्री राम, Д कुल्वीर, धर्व जर्वेंदर और कॉंस्टेवल दिन हिश्टी में सामीनते जो की third-prot-s तीम सार्सित लिवक नान. साथ चोरों दुवारा ले गई परविस और निकास मार के जास की गई और आखिरकार पुलिस को सफलता हसील हुई और दो चोरों को गिरफ तार किया गया जिनके पैसान पहला मनोज और मन्नो पुच्र रामकुमार निवाजी संजे कलोनी भाटी माइंस के रूप में हुई इस सी एंजी पम के सामने लाडो सुराई के रूप में इसकी उमर 27 साल है ये फतिपुर बेरी थाने का बीसी भी है इसमें 25 अपरादिक मामले दर्द है वराल इन दोनों आरोपियों से पूश्चास जारी है आरोपियों की कबज़े से दो बटन संचाली चाकू इसके लाबा त प्रिप्ट एक मोडर साकिल एक चोरी हुआ टीवी और चोरी हुआ आधार कार्ड भी बरामत हुआ है साथ मामले सुल जाए गए हैं